Hello friends, how are you? I think all are fine. So H P S S Haryana public service commission की जो टेक्निकल में लेक्चरर के एग्ज़ाम हुए थे उसकी जो है ओरिजिनल आंसर की आ चुकी है, लेकिन अभी तक रिवाइज्ड ओरिजिनल आंसर की नहीं आई है क्योंकि कई क्वेश्चंस जो है उनके आंसर्स रॉन्ग गिवन हैं उसमें। सो, बच्चों ने ऑब्जेक्शन लगाए हुए हैं। So after original answer की वो आपकी, क्योंकि ज़्यादातर एग्ज़ाम में देखा गया है कि जो रिवाइज्ड आंसर की आती है वो आपकी लिस्ट लगने के बाद आती है, क्योंकि फिर उसके बाद कोई ऑप्शन नहीं बचता। ऐसे तो फिर ये कहा, जैसे कि चेयरमैन साहब से पूछा गया था तो उन्होंने यही बताया था कि ऐसे तो फिर जो आपका ऑब्जेक्शन करने का जो सिलसिला है वो चलता रहेगा। तो इसीलिए जो है आपकी ओरिजिनल आंसर की जो आएगी, रिवाइज्ड ओरिजिनल आंसर की 99% आपकी जो है मार्क्स की जो लिस्ट लगने के बाद ही आने के चांस है। तो उससे पहले क्योंकि बहुत ही ज़्यादा जो है कैंडिडेट्स हैं उनके मैसेज आ रहे थे कि मैम स्कोर क्या रहा, क्या जो है कट ऑफ कितनी जाएगी, क्योंकि जब तक ओरिजिनल आंसर की नहीं आई थी तो उससे पहले नेगेटिव मार्किंग होने के बावजूद भी बच्चे कह रहे थे कि हमारे जो है स्कोर सेवेंटी प्लस हो जाएंगे, सिक्सटी फाइव तो कंफर्म ही है, सेवेंटी फाइव प्लस तक स्कोर जा चुके थे। कई कैंडिडेट्स ये कह रहे थे कि हमारे तो ना सेवेंटी फाइव प्लस स्कोर आएंगे, लेकिन जब उनकी ओरिजिनल आंसर की आई तो हम तो इसी को ओरिजिनल आंसर की मानते हुए चलेंगे। वैसे ये है कि एक दो नंबर्स जो है आपके ज़रूर इंक्रीज़ होंगे, क्योंकि जो आंसर्स गिवन हैं वो कुछ आंसर्स तो बिल्कुल ही रॉन्ग गिवन हैं, तो उनको हम जो है नंबर बड़े इंक्रीज़ होंगे तो सभी के इंक्रीज़ होंगे, इसीलिए हम उनको लेकर नहीं चल रहे हैं। तो जिन कैंडिडेट्स के सेवेंटी फाइव प्लस स्कोर उस टाइम पे कैलकुलेट कर रहे थे कि भाई हमारे तो सेवेंटी फाइव प्लस है, अब जो है सिक्सटी एट, सिक्सटी नाइन, यानी कि एक दो ही कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनकी सिक्सटी एट प्लस स्कोर जिन्होंने बताया है कि हमारे मैम सिक्सटी एट प्लस स्कोर बन रही हैं, नहीं तो बाकी सभी की जो है सिक्सटी या सिक्सटी फाइव की रेंज में जो हमारे लिंक में हैं उनके इस रेंज में जो है मार्क्स बन रहे हैं। और आपके स्कोर क्या बनते हैं ये आप भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि कंपैरिजन हो सके। और जो बहुत सारे जब तक लिस्ट नहीं लगेगी तब तक कैंडिडेट्स के माइंड में यही चलता रहेगा और बहुत सारे जो है इसी टाइप्स के कमेंट आते हैं कि मैम एक्सपेक्टेड का कट ऑफ क्या रहेगी, आपके स्कोर कितने हैं। तो आप जो वीडियो को देख रहे हैं आप भी अपने स्कोर ज़रूर कमेंट सेशन में लिखिएगा। और जहाँ तक उम्मीद है तो अगर आपके सिक्सटी प्लस स्कोर हैं तो पूरी होप है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग में जो है अगर आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती तब भी इतनी हाई लिस्ट नहीं जाती है।
लेकिन अब देखना होगा कि कहाँ तक लिस्ट जाती है, बट सिक्सटी प्लस वाले होप बना सकते हैं। So thank you so much. और अगर आपकी और अदर कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। हाँ, और कैंडिडेट्स पूछ रहे थे मैम ऑब्जेक्शन लगाए हुए हैं। हाँ जी, कई कैंडिडेट्स ने ऑब्जेक्शन किया हुआ है कई क्वेश्चंस पर, और ऑब्जेक्शन अगर एक करता है तो आंसर्स अगर उसको एक्सेप्ट किया जाता है तो सभी को उसका बेनिफिट मिलता है, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। देखते हैं फाइनल कट ऑफ लिस्ट के बाद कि क्या कुछ स्कोर रहता है। सो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूले, और अगर आपकी और भी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you.